नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि न्यूफोरस 150 टाबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, न्यूफोरस 150 टाबलेट को कैसे लेना चाहिए, और न्यूफोरस टाबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि न्यूफोरस टाबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए, न्यूफोरस टाबलेट एक एंटी फंगल दवा है, न्यूफोरस टाबलेट का उप्योग फंगल इंफेक्शन और यीस्ट इंफेक्शन होने पर किया जाता है, इसके अलावा तवचा पर फंगल इंफेक्शन होने पर भी डॉक्टर न्यूफोरस टाबलेट को लेने की सलाह दे सकते हैं, तवचा पर फंगल इंफेक्शन होने पर तवचा में लाल धब्बे, दाद, खाज, खुजली और तवचा में जख्म आदी लक्षन दिखाई देने लगते हैं, फंगल इंफेक्शन नाखुनों मुह और जांगों में भी हो सकता है, फंगल इंफेक्शन शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है, साइड इफेक्श की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में न्यूफोरस टैबलेट की वज़़से कोई साइड इफेक्श नहीं होते हैं, लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में न्यूफोरस टैबलेट की वज़ा से कुछ side effects हो सकते हैं। जैसे पेटदर्ध होना, सिरदर्ध होना, धूप का कम होना, दस्त होना, उल्ती आना और उल्ती आने का मन होना आदी साइड इफेक्ट्स न्यूफोरस टैबलेट की वज़े से हो सकते हैं. इसके अलावा न्यूफोरस टैबलेट की वज़े से कुछ पसेंट व्यक्तियों में जोडों में दर्ध होना, बानों का जढ़ना, लिवर में सूजन होना और तवचा पर रैशेज भी हो सकते हैं। ज्यादा लंबे समय तक न्यूफोरस टैबलेट को लेने से लिवर डैमेज भी हो सकता है। अब हम डिसकस करेंगे की न्यूफोरस टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। नूफोरस टेबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। महिलाओं की वजाइना में फंगल इंफेक्शन को ठीक करने के लिए डॉक्तर नूफोरस 150 mg टेबलेट को सकता में केवल एक बार ही लेने की सलाह देते हैं। वचा पर फंगल इंफेक्शन होने पर नूफोरस टेबलेट की डोज इससे अधिक हो सकती है। नूफोरस टेबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है। इसलिए आपको नूफोरस टेबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि नूफोरस टेबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। अगर आपको किड्नी या लिवर की कोई समस्या है, तो आपको इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। क्योंकि न्यूफोरस टैबलेट किड्नी और लिवर की समस्याओं को ज्यादा गंभीर बना सकती है। प्रेग्मेंट महिलाओं के लिए न्यूफोरस टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित वर रेक्मेंडेड नहीं है। अभी इसके बारे में परियाप्ट डेटा अवेलेबल नहीं है कि न्यूफोरस टैबलेट स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं। इसलिए ज्यादातर डॉक्तर स्तनपान करा रही महिलाओं को न्यूफोरस टैबलेट को न लेने की ही सलाह देते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका न्यूफोरस टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।